हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आज मेरे बेटे का जन्मदिन है। इतना क्रेज़ ना मुझे होली दिवाली का भी नहीं होता है अब जब जितना मुझे अपने बच्चे के जन्मदिन का होता है। हर साल ना एक दो महीने पहले मैं इंतज़ार करने लग जाती हूँ इस दिन का कि कब मेरे बेटे का जन्मदिन आएगा और मैं बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करूँगी, क्या करना है। एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होती है। जब हम पेरेंट्स ना माँ बाप बन जाते हैं ना, उसके बाद हम अपना जन्मदिन भूल जाते हैं। बस हमें बस अपने बच्चों का ही जन्मदिन मनाने में अच्छा लगता है। तो ये कल दो जुलाई की शाम का समय था, रात का समय था और मैं बस थोड़ा सा अपना बिस्तरा बना रही थी क्योंकि फिर मुझे सोना था और मैंने सोचा था कि मैं तीन जुलाई को सुबह जल्दी उठूँगी और उठ के मैं घर के साफ़ सफाई काम निपटा दूँगी, लेकिन नहीं उठी मैं सुबह जल्दी। मैं उठी हूँ सुबह साढ़े छः बजे और टाइम इतनी जल्दी जल्दी बीत रहा है ना आज का दिन। अभी मैं आपको टाइम बताऊँ, मैं वीडियो में आवाज़ दे रही हूँ ना तो सवा बारह बज चुके हैं। बस इसमें इस वीडियो को भेजते ही मैं मतलब भेजना भेजता क्या, बस अभी एडिटिंग कंप्लीट होएगी, मैं जाके Vihaan को फिर स्कूल से लेकर आऊँगी क्योंकि स्कूल का टाइम हो गया है Vihaan का। तो सुबह भी टाइम लग गया, देखो Vihaan को तैयार करना, स्कूल में भी Vihaan का देखो जन्मदिन का सेलिब्रेशन होता है, बच्चों के साथ बच्चे स्कूल में भी जन्मदिन मनाते हैं, उसके बाद घर पे भी मनाते हैं। इसीलिए मैंने Vihaan की आज छुट्टी नहीं करवाई। मैंने कहा नहीं, Vihaan को अच्छा लगेगा बच्चों के साथ अच्छे से मतलब मस्ती करेगा। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने दो दो बिस्तरे, ये देखिए दूसरा साथ वाला बेड भी मैंने जितने भी कपड़े बेड पे रखे हुए थे सारे तय कर कर के अलमारियों में जचा दिए थे। पूरे घर में अब मैं अच्छे से झाड़ू लगाऊंगी। झाड़ू लगाने के बाद मैं अच्छे से पोछा लगाऊंगी क्योंकि पोछे से ही अच्छे से सफाई होती है। क्योंकि आज मेरे आज आप देखना, आज इतने अच्छे से हम Vihaan का जन्मदिन सेलिब्रेट करेंगे ना, मस्ती, खाना पीना, बढ़िया डेकोरेशन भी करूँगी मैं। सारा सामान ला रखा है मैंने भी डेकोरेशन का, गुब्बारे ला रखे हैं, बस अभी दिन में अभी लगा दूंगी, थोड़ा थोड़ा गुब्बारे भी चिपका दूंगी फुला फुला के। अब खुद ही घर पे ही कर लूँगी, ऐसा नहीं है कि कोई बाहर से, जैसे होता है ना कई लोग तो बाहर पैसे दे के घर में सजावट कर लेते हैं, बट हम लोग तो नॉर्मल लोग हैं, हम सिंपल है हमारा। तो देखो ना हम कोई बहुत बहुत ऐसे है कि हम बहुत हम इतना मतलब आप समझ रहे हो ना कि बाहर हॉल वगैरह बुक करवा के हम बच्चों का जन्मदिन सेलिब्रेट करते हो। हम तो सिंपल अपना घर में ही मना लेते हैं जन्मदिन। गेस्ट भी घर में ही आ जाते हैं, घर में ही खाना पीना हो जाता है, जो भी खाने पीने का सामान है वो घर में ही ले आते हैं, अपना डेकोरेशन कर लेते हैं अच्छे से घर की। और ये देखो मम्मी आज क्योंकि Vihaan का जन्मदिन है तो मम्मी भी आए हुए हैं यहाँ पर। सुबह से शाम तक आज मम्मी हम मेरे साथ ही हैं क्योंकि ना जन्मदिन है, पापा जी भी आ रहे हैं बार बार क्योंकि Vihaan के जन्मदिन का तो देखो सबको ही होता है, बच्चा है, चार साल का हो गया, एक एक दिन करके बड़ा किया है, बहुत मुश्किलों से बड़ा किया है मैंने, मुझे पता है मैंने कितनी तकलीफ़ें झेली हैं अपने बच्चे को अकेले सिंगल पेरेंट बन के, क्योंकि ये समझ लो कि पैंतालीस दिन के बच्चे से आज चार साल का मैंने कर दिया मेरा बच्चा। मेरे मम्मी पापा ने दिया साथ, सपोर्ट किया है, फैमिली ने सपोर्ट दिया, लेकिन फिर भी एक वो होता है ना कि पति का साथ होता है तो बच्चे को हम पालते हैं, वो चीज़ नहीं है। देखो आप भी जानते ही हो, अकेले ही सब कुछ करना, अकेले अपनी ज़िंदगी को चलाना आसान तो नहीं होता, बट फिर भी चलो मैं अपनी ज़िंदगी में फिर भी सोचती हूँ कि चलो जितना है जो है भगवान जैसे रखे वैसे रहना पड़ता है, जितना भगवान जी ने दिया है उसी में संतुष्ट रहना पड़ता है। बस भगवान जी जितना दिया है ना उसे ही अच्छे से रखे, बस मैं इतना भगवान जी से प्रे करती हूँ कि भगवान जी ने मुझे मेरा बच्चा दिया है ना, बस उसको अच्छा स्वास्थ्य दे, अच्छी हेल्थ दे, उसे लंबी ज़िंदगी दे, मुझे अच्छा स्वास्थ्य दे, हम माँ बेटा अपनी ज़िंदगी गुजार लेंगे। हमें वो नहीं है कि हाँ बस अपनी ज़िंदगी हम एक दूसरे को देख के काट लेंगे। बच्चा, मैं Vihaan को देख लूँगी, Vihaan मुझे देख लेगा और हम अब अच्छे से खुशी खुशी अच्छे से रहेंगे। ऐसा नहीं है कि हम प्रॉब्लम्स में रहेंगे, हम अच्छे से मैं मेहनत करूँगी अपने बच्चे के लिए, काम करती रहूँगी, उसको अच्छी से अच्छी ज़िंदगी दूँगी, अच्छे से अच्छा माहौल दूँगी, घर का अच्छी परवरिश दूँगी, सब कुछ मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगी कि कोई कमी ना रहे मेरी मेरी तरफ से अपने बच्चे के लिए, कि कहीं ऐसा हो कि देखो कहते हैं ना कि फ़ादर नहीं है तो मतलब कोई कमी छोड़ दूँ, नहीं, मैं अपने अपने माँ के फ़र्ज़ भी निभाऊँगी और फ़ादर के फ़र्ज़ जो मतलब Vihaan के पापा के जो फ़र्ज़ है वो भी मैं खुद ही निभाऊँगी और सारी फ़र्ज़ अच्छे से पूरे करूँगी। और मैं आप लोगों को कहती हूँ ना कि मुझे सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ब्रीथिंग इश्यूज़ होते हैं, मुझे नो डाउट होते हैं, बट आज नहीं हो रहे हैं। मतलब आज मैं जैसे काम कर रही हूँ उठ के, क्योंकि मैं थोड़ी खुश हूँ आज, क्योंकि Vihaan का मेरे बेटे का जन्मदिन है, तो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि मैं ना ज़्यादा टेंशन लेती हूँ, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेती हूँ, और होता है ना कि ज़्यादा डिप्रेशन भी इंसान को ना ऐसे बीमार कर देता है, तो इतना टेंशन ले लेके भी मुझे लगता है कि उससे भी होता होगा, क्या पता कि मुझे ब्रीथिंग इश्यूज़ होते हों, सांस लेने में दिक्कत आने लग जाती हो, अजीब सा फील होता है, तो वो सब ना सिम्टम्स में भी टेंशन की वजह से होते हो। क्योंकि आज देखो थोड़ा सा खुशी थी, खुश हूँ मैं कि चलो मेरे घर में आ रहे हैं श्रुति दीदी और आ रहे हैं, दिल्ली से आने लग रहे हैं इतनी दूर से कार लेकर, तो उन वो मिलेंगे, वो बच्चे से मिलेंगे और भी फैमिली अच्छा है, मनाएंगे बच्चे का जन्मदिन, खुशी है, तो थोड़ा सा अच्छा फील हो रहा है। और देखो आज कितनी जल्दी जल्दी मेरा काम हो रहा है। तो यही तो बात होती है ना, मेहमान तो रोज़ आने चाहिए मेरे घर में, तभी मेरे घर में सफाई हुआ करेगी। <laughs> क्योंकि मेरे को ना ऐसे होता है कि चलो आज कोई आ रहा है घर में तो आज तो सफाई करते हैं, अदरवाइज़ अकेली अकेली रहती हूँ, अकेले अकेले घर में कुछ भी ऐसे होता है ना, काम करने का भी जी ना तब करता है जब दो चार लोग हों, घूमते फिरते दिखते हैं घर में। अब मैं अकेली रहती हूँ तो ऐसे ही पड़ा भी रहता है घर, बस ऐसे ही बैठी रहती हूँ। आप समझ सकते हो ना इंसान, आप के भी कल कमेंट आ रहे थे लाइव में कि निधि आप अकेले कैसे रहते हो। मैं ढाई साल से अकेले रह रही हूँ अपने बच्चे के साथ, जैसे मम्मी साथ वाले घर में रहते थे पहले भी, तो अकेले रहने की अब तो आदत हो गई है। शुरू शुरू में अजीब लगता था, कभी मैंने भी नहीं छोटा सोचा था कि मैं ऐसे अकेले रहा करूँगी, अकेले घर में, बट क्या कर सकते हैं, ज़िंदगी है, कहाँ की कहाँ मोड़ ले लेती है, पता ही नहीं चलता। तो यहाँ मैंने फिनाइल का पोछा लगाने लग रही हूँ पूरे घर में। अच्छे से देखो, ये वाला बहुत अच्छा लगा मुझे, पोछा बहुत पसंद आया। इससे ना मेरे को पता है, पोछा लगाने में सबसे ज़्यादा मुश्किल यही होती थी कि मेरे ना जॉइंट में, मेरे घुटनों में दर्द होता है थोड़ा थोड़ा तो मेरे से झुका मुड़ा पाँव में ना ऐसे दर्द होने लग जाता था। बट अब इस पोछे से क्या है ना, मैं आसानी से देखो ना अच्छे से लगा लेती हूँ, मुझे इसमें झुकना मुड़ना नहीं पड़ता ज़्यादा और इजी हो जाता है इसमें मतलब आराम से मशीन की तरह है ये बिल्कुल पोछा, बहुत अच्छा लगा। मिल्टन का लाई थी मैं, अच्छी ब्रांड का लाई थी, क्योंकि एक बार लो चीज़ अच्छी ले लो। इसके साथ दो मिले थे मुझे ये ये पोचा जो नी आगे लगाते हैं ना ये वाला, ये चेंज कर लूँगी कल को ख़राब हुआ। तो ये देखो मम्मी साथ वाले घर में थी, अभी भी देखो अभी मैं खाने पीने का सामान अभी तक कुछ नहीं लाई हूँ। मैं सोच रही हूँ अब जाऊँगी ना Vihaan को स्कूल से लाने तो सोच रही हूँ जाके ले आऊँ, क्योंकि मेरे को वैसे मैंने ना माइक्रोवेव ओवन ख़रीदा तो है, बट उसको अभी तक मैंने खोला नहीं है। बीस दिन, बीस पच्चीस दिन हो गए ना। हाँ देख लो अब आप लोग, पच्चीस दिन पहले मैंने ना माइक्रोवेव ओवन दुकान से ख़रीद के लाई थी, वो डब्बा अभी तक मेरा पैकेट भी नहीं खुला है कि खुला पैकेट खोल के मैंने लगाया और रसोई में ऐसे का ऐसा रखा है, कोने में पड़ा है। तो उस वजह से अगर लगा दिया होता ना, मैंने सेट कर दिया होता, अभी मैंने चलाना भी ढंग से नहीं सीखा उसको, ओवन को, उसको सीखूंगी पहले, फिर चलाना शुरू किया करूँगी। देखो धीरे धीरे इंसान सीखता है। पहले मैंने बाइक चल, बाइक आती नहीं थी मुझे चलानी, मैंने ख़रीदी है T V S XL hundred, आज देखो बाज़ार में कहीं घुमा लो मुझे, मैं सीख गई ना। ऐसे ही होता है जब आपको धीरे धीरे आप सब कुछ सीख जाते हो। वॉशिंग मशीन भी पहले मुझे चलानी नहीं आती थी, अब मैं चला भी लेती हूँ, कपड़े ड्रायर में सुखा भी लेती हूँ। और तो यही है ना, धीरे धीरे ही होता है इंसान, एकदम से इसको सब कुछ नहीं होता, टाइम के साथ सब कुछ सीख जाता है। जब आपके ऊपर सब कुछ पड़ता है तब भी आप सीख जाते हो। तो ये देखो ये बाहर का ये वाला फ़र्श आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। ये वाली जो टाइल्स है ना घर की, सारी मैंने पसंद करी थी, सारी टोटली, तो मुझे बहुत पसंद आई थी। और ये देखो बाहर का भी ये थोड़ा सा ना वाइपर से लगा के थोड़ा सा साफ़ कर देती हूँ। आज पूरे घर में एक बार तो मैंने झाड़ू लगा दिया था। बहुत अच्छी सफाई तो मैं नहीं कहती कि मैंने बहुत रगड़ रगड़ के घर साफ़ कर दिया, बस इतना है कि बैठने लायक कर दिया, बस इतना कि तो लोग जैसे थोड़ा सा बैठने के लिए जगह बना दी, बिस्तरा खाली कर दिया, बेड पे से सामान उठा दिया कि जैसे बैठने के लिए जगह बना दी, थोड़ा बहुत झाड़ू पोछा लगाया है। बहुत डीप क्लीनिंग मैं नहीं कहती कि मैंने किया है। ये देखो उस दिन बारिश का पानी आ गया था ना यहाँ अंदर, ये नीचे से आ गया था, तो ये कर दूँगी मैं, इसका काम हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं है। ये पीछे ये सीवेज का कनेक्शन कर दूँगी ना पीछे के पीछे, फिर पानी अंदर नहीं आएगा। ये आप लोग भी चिंता कर रहे थे उस दिन। और यहाँ से मैं कह रही थी, जो मैं कह रही थी ना सांपों का मुझे डर लगता है, ये जो पीछे दरवाजे के नीचे देखो थोड़ी जगह है, तो यहाँ से डर लगता है कहीं अंदर ना आ जाए, स्टोर रूम में ही ना बैठ जाए यहाँ के सांप, क्योंकि पीछे खेत वाला एरिया भी है, तो क्या कर सकते हैं। बाकी अभी।
तो ये देखो, मैंने, मैं ना दिखाती आपको, मेरी सोसाइटी में बहुत बार सांप निकले हैं, लेकिन मैंने कभी आप लोगों को वीडियो बना के दिखाया नहीं, क्योंकि मैं मैं नज़दीक जाती नहीं हूँ वीडियो बनाने, ऐसे में सांप वगैरह आते तो हैं, पर अपनी जान ज़्यादा प्यारी लगती है वीडियो से। तो मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए कि मैं हाँ मेरे घर सांप आए हैं, मैं सांपों की वीडियो कैसे बनाऊँ, आप बताओ ना, कल को मुझे काट जाएँ। तो ऐसा नहीं है, हमारे एरिया में सांप बारिश के मौसम में बहुत निकलते हैं, मतलब मुझे पता भी चल जाता है, सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह मुझे वीडियो बना, उन्होंने बना रखी होती है, वो दिखाते हैं मुझे कई बार कि ये देखो आज ये सांप निकला। लेकिन फिर मैं दिखाती इसलिए भी नहीं हूँ क्योंकि यूट्यूब की कुछ गाइडलाइंस भी होती हैं, जैसे आप सांप वगैरह दिखाओ तो उसमें जैसे कुछ भी आप ना जैसे जानवरों के साथ ना वैसे जैसे मतलब होता नहीं, उनको परेशान करने वाली कोई वीडियो हम नहीं डाल सकते हैं यूट्यूब पे। और उसमें क्या होता है ना, कई बार आप समझ भी सकते हो सांपों के साथ, तो वही चीज़ है, इसीलिए मैं नहीं डालती वो वीडियो, ना मैं खींचती। बट कभी एक बात बताओ, मेरे घर में सांप आएगा तो पहले मैं उसकी वीडियो बनाऊंगी या कैमरा उठाऊंगी या उसे भगान, उससे दूर भागूंगी? <laughs> आप ही सोचिए ना, क्या कोई सांपों की वीडियो बनाता है? तो यहाँ पे देखिए, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।